अस्सलाम वालेकुम Students, क्या हाल है आपके। आज हम थर्मोमेट्री को पढ़ने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर 3 का ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है एज अ शॉर्ट क्वेश्चन। तो Students, आज हम पढ़ने जा रहे हैं थर्मोमेट्री। थर्मोमेट्री असल में टेम्परेचर की मेजरमेंट का एक आर्ट है। हम इसमें करते क्या हैं, टेम्परेचर को मेजर करते हैं ऑन डिफरेंट स्केल्स। हमारी बुक के अंदर तीन किस्म के टेम्परेचर स्केल डिस्कस किए गए हैं। पहला है सेल्सियस स्केल, दूसरा है फ़ारेनहाइट स्केल और तीसरा है एब्सोल्यूट टेम्परेचर। ये तीनों डिफरेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। आपको ना सिर्फ इनके स्केल्स की डिस्क्रिप्शन पता होनी चाहिए, बल्कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि एक स्केल से दूसरे स्केल में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। सबसे पहले हम पढ़ते हैं सेल्सियस स्केल को। सेल्सियस स्केल एंडर्स सेल्सियस ने डेवलप किया था। उनके मुताबिक इस स्केल पे जो ज़ीरो डिग्री है वो असल में वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट है और इस स्केल के ऊपर जो हंड्रेड डिग्री है वो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है। तो उन्होंने क्या किया, ज़ीरो डिग्री से हंड्रेड डिग्री के दरमियान हंड्रेड यूनिट्स डिवाइड कर दिए, यानी कि हंड्रेड डिग्रीज में कन्वर्ट कर दिया। अब वो हर डिग्री जो है वो एक टेम्परेचर का यूनिट बन गया। आप इस टेम्परेचर स्केल के ऊपर जो यूनिट यूज़ करते हैं वो डिग्री सेंटीग्रेड है। फॉर एग्जांपल, हमारे रूम के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो होता है अप्रोक्सीमेटली 25 डिग्री सेंटीग्रेड। इस स्केल के अंदर हम यूजुअली वेदर कंडीशंस को या पाकिस्तान में, इंडिया में, सब कॉन्टिनेंट्स में वेदर की वैल्यू होती है, यानी कि कोल्डनेस या हॉटनेस, वो हम सेंटीग्रेड टेम्परेचर से शो करते हैं। दूसरा स्केल है Fahrenheit scale. Fahrenheit scale Daniel Fahrenheit ने 1724 में डेवलप किया था। इसका जो यूनिट है वो है डिग्री फ़ारेनहाइट। फ़ारेनहाइट स्केल के अंदर जो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर है वो 32 डिग्री फ़ारेनहाइट लिया जाता है और इस वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 212 यानी कि 212 फ़ारेनहाइट लिया जाता है। अब 32 से 212 तक का जो फासला है, एरिया है, उसको 180 यूनिट्स में डिवाइड किया जाता है, जो कि 1 डिग्री फ़ारेनहाइट के एक यूनिट इक्वल बनता है। तो टोटल इस स्केल के अंदर 32 डिग्री फ़ारेनहाइट से 212 डिग्री फ़ारेनहाइट तक 180 पॉइंट्स या यूनिट्स बनते हैं, जो कि 1 फ़ारेनहाइट को शो करते हैं। जो फ़ारेनहाइट स्केल है ये यूजुअली मेडिकल साइंसेज में, जैसे कि हम अगर खुदा ना खास्ता किसी को बुखार हो जाए तो हम कहते हैं कि उसे 100 डिग्री टेम्परेचर है। ये 100 डिग्री सेल्सियस नहीं होता या सेंटीग्रेड नहीं होता और ना ही केल्विन में होता है। ये फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर मेजर किया जाता है बॉडी का, जिसे हम कहते हैं कि खुदा ना खास्ता वो शख्स किसी बीमारी में मुब्तला है जिसकी वजह से उसकी बॉडी का टेम्परेचर 101 फ़ारेनहाइट डिग्री तक इंक्रीज कर गया। जो तीसरा टेम्परेचर स्केल है वो है एब्सोल्यूट टेम्परेचर। एब्सोल्यूट टेम्परेचर असल में केल्विन स्केल है। ये लॉर्ड केल्विन ने डेवलप किया था। इसे एब्सोल्यूट इसलिए कहते हैं क्योंकि ये इंतहाई वैल्यू से शुरू होता है। ये कोल्डेस्ट पॉसिबल टेम्परेचर जो कि ज़ीरो केल्विन है वहाँ से स्टार्ट होता है, जिस पे थ्योरेटिकली तमाम एनर्जी मॉलिक्यूल्स की तमाम मूवमेंट जो है वो मॉलिक्यूलर मूवमेंट सीज हो जानी चाहिए। ये अभी तक अटेनेबल नहीं है। जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है ये स्टार्ट तो होता है ज़ीरो केल्विन से, लेकिन ये इनडायरेक्टली डिग्री सेंटीग्रेड में से निकाला भी जा सकता है। ये सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट है टेम्परेचर का। अब हम ऐसा करते हैं, हमारे पास जो तीन स्केल हैं, फ़ारेनहाइट स्केल, सेल्सियस स्केल और केल्विन स्केल को हम देखते हैं कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर ये बाकी दो स्केल क्या वैल्यू देते हैं। हम एक आइस क्यूब्स का कंटेनर लेते हैं जो ज़ीरो डिग्री पे है, उसमें ये तीनों स्केल्स के जो थर्मोमीटर हैं उनको डिप कर देते हैं, उनको ऐड कर देते हैं उस टब के अंदर जिसके अंदर हमारे पास आइस क्यूब्स पड़े हैं। तो केल्विन जो रीडिंग देगा वो देगा 273 केल्विन। जो सेल्सियस स्केल रीडिंग देगा वो ज़ीरो डिग्री देगा क्योंकि हमने आइस लिया है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर पे। और जो तीसरा है फ़ारेनहाइट स्केल वो 32 डिग्री फ़ारेनहाइट देगा। तो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर जो है वो तीन स्केल डिफरेंट वैल्यू से शो कर रहे हैं। इसी तरह अगर मैं इस कंटेनर में मौजूद वाटर को बॉयल करना शुरू कर दूं और वो बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंच जाए तो एट that time जो डिग्री सेंटीग्रेड है वो शो करेगा 100 डिग्री, जो केल्विन है वो शो करेगा 373 केल्विन और जो फ़ारेनहाइट है वो शो करेगा 212 फ़ारेनहाइट डिग्री। अब आपने याद रखना है कि ये स्केल मुख्तलिफ वैल्यूज़ ऑफ टेम्परेचर को शो कर रहे हैं for freezing point of water, for boiling point of water. They actually are developed by different scientist. इसमें जो केल्विन स्केल है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार्ल्स लॉ उसी स्केल को यूज़ करते हुए एप्लीकेबल बनता है। एक्सपेरिमेंटल वैल्यू चार्ल्स लॉ की केल्विन स्केल के ज़रिए ही वेरीफाइएबल है। अब सबसे पहले तो ये जो तीन स्केल्स हैं हम इनके one by one inter conversion का जो इक्वेशन है उसको पढ़ते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप डिग्री सेंटीग्रेड को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करें, यानी कि आपके पास कोई वैल्यू है डिग्री सेंटीग्रेड की से ज़ीरो डिग्री है, तो आप चाहते हैं वो फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट हो जाए, तो उसके लिए जो इक्वेशन यूज़ होगी वो होगी एफ यानी कि Fahrenheit is equal to nine by five degree centigrade plus thirty two.
अब आपने क्या करना है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल ज़ीरो डिग्री आप इनपुट कर देते हैं तो nine by five multiply by zero plus thirty two, तो zero plus thirty two is equal to thirty two Fahrenheit, यानी कि ज़ीरो डिग्री जो है वो आपका थर्टी टू फ़ारेनहाइट के इक्वल आया है। दूसरा जो हमारे पास इक्वेशन है कि अगर हम फ़ारेनहाइट को डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना चाहते हैं, डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए कौन सी इक्वेशन यूज़ होगी? उसके लिए इक्वेशन यूज़ होगी इसके बिल्कुल ऑपोजिट। देखिए वहाँ हमने पढ़ा था Fahrenheit is equal to nine by five degree centigrade plus thirty two. अब इन वैल्यूज़ को ऑपोजिट सोचें, क्योंकि अब आप डिग्री सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट में नहीं जा रहे, आप फ़ारेनहाइट से डिग्री सेंटीग्रेड में जा रहे हैं। सिर्फ याद करने के लिए मैं एक हिंट दे रहा हूं आपको। नाइन बाई फाइव था, इधर लिख दे फाइव बाई नाइन, फिर वहां थर्टी टू प्लस हो रहा था, यहाँ फ़ारेनहाइट के अंदर से आपने थर्टी टू माइनस करना है। बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि यहाँ ब्रैकेट्स फ़ारेनहाइट और थर्टी टू के एंड पे हैं, यानी कि ये होगा five by nine into Fahrenheit value. हम ऐसा करते हैं थर्टी टू फ़ारेनहाइट ले लेते हैं, हम कहते हैं थर्टी टू फ़ारेनहाइट पे कितना डिग्री सेंटीग्रेड होगा। तो मैं ऐसा करता हूँ एफ की जगह थर्टी टू फ़ारेनहाइट इनपुट करता हूँ। तो जब मैं थर्टी टू फ़ारेनहाइट एफ की जगह इनपुट करूँगा तो मेरे पास आएगा answer thirty two minus thirty two is equal to zero, तो five over nine multiply by zero is equal to zero degree. तो इसका मतलब थर्टी टू फ़ारेनहाइट जो है, थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट की वैल्यू ज़ीरो डिग्री के इक्वल है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के इक्वल है। तो यहाँ से हमारे जहन में एक बात तो ये समझ आ गई कि फ़ारेनहाइट और डिग्री सेंटीग्रेड एक दूसरे में कन्वर्टेबल हैं। क्या केल्विन डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट हो सकता है या केल्विन को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट किया जा सकता है? अगर आपके पास डिग्री सेंटीग्रेड में कोई टेम्परेचर है, से आपके पास अगेन मैं ज़ीरो डिग्री ही वैल्यू लेता हूँ जो मैंने फ़ारेनहाइट के लिए यूज़ की थी। जो इक्वेशन यूज़ होती है डिग्री सेंटीग्रेड से केल्विन में जाने के लिए वो होती है के इज इक्वल टू, यानी कि kelvin is equal to temperature 273 plus C, C यहाँ stand for degree centigrade value. अब आप क्या करें, ज़ीरो डिग्री सी की जगह इनपुट करते हैं तो आंसर आएगा 273 plus zero which makes K is equal to 273 kelvin. तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर आप डिग्री सेंटीग्रेड को ज़ीरो इनपुट कर रहे हैं तो आपका जो आंसर आ रहा है वो 273 केल्विन आ रहा है। हम ऐसा कर सकते हैं फ़ारेनहाइट में केल्विन को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए पहले केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करें, फिर डिग्री सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट में चले जाएं। या हम फ़ारेनहाइट को अगर केल्विन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो फ़ारेनहाइट से डिग्री सेंटीग्रेड में आए और फिर हम केल्विन में चले जाएं। तो ये तीन यूनिट्स आपस में इंटर कन्वर्टेबल हैं और मुझे उम्मीद है ये तीन इक्वेशन यूज़ करते हुए आप इनको आपस में कन्वर्ट भी कर सकते हैं।
ये तीन शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। आपने सबसे पहले बताना है कि स्केल फ्रीजिंग पॉइंट पे क्या वैल्यू रखता है और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर पे क्या वैल्यू रखता है। कितने यूनिट्स में डिवाइड होता है, मतलब सेंटीग्रेड में 100 यूनिट्स आ जाते हैं, फ़ारेनहाइट में 180 आ जाते हैं। केल्विन तो खैर डिग्री सेंटीग्रेड प्लस 273 होता है और वो एब्सोल्यूट वैल्यू से शुरू होता है कोल्डेस्ट पॉसिबल टेम्परेचर से। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप कन्वर्जन कर रहे हो तो इक्वेशन के प्लस माइनस और रेशो को सही यूज़ करें। अब यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, क्या कोई ऐसा टेम्परेचर है जिस पे डिग्री और फ़ारेनहाइट आपस में इक्वल हो? मैं ऐसा करता हूँ, वाइट बोर्ड इस्तेमाल करता हूँ और तीन वैल्यूज़ लिखता हूँ और आपको एक या दो सेकंड देता हूँ सोचने के लिए आखिर इसमें से कौन सा टेम्परेचर है जिस पर डिग्री फ़ारेनहाइट और डिग्री सेंटीग्रेड आपस में इक्वल होंगे। Students, ये एक MCQ है, एम डी कैट, इसके अलावा ई कैट, और आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बहुत ज़रूरी है कि इनमें से वो कौन सी वैल्यू है जिस पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट के आंसर सेम आते हैं। ना हम ऐसा करते हैं, हमारे पास ये चार वैल्यूज़ हैं, आप ऐसा करें, आप खुद सोचें या एक पेंसिल पेपर लेके कोशिश करें कोई वैल्यू इनपुट करने की, तो देखें क्या आंसर किसी वैल्यू पे दोनों का सेम आता है। ऑप्शन ए है माइनस फोर्टी, मैं इसको यूज़ करता हूँ और मैं इक्वेशन में इनपुट करता हूँ। सबसे पहले मैं यूज़ करता हूँ डिग्री सेंटीग्रेड का आंसर निकालता हूँ फ़ारेनहाइट के ज़रिए। मैंने ऐसा किया कि मैंने फ़ारेनहाइट की जगह forty minus forty sorry value input की, तो मैंने लिख दिया एफ की जगह माइनस फोर्टी और फाइव बाई नाइन। अब minus forty minus thirty two is actually minus seventy two, five by nine multiply by minus seventy two. आप इसे अगर नाइन पर डिवाइड करते हैं तो आपका आंसर आता है एट। अब एट आया माइनस में, तो five into minus eight is equal to minus forty. आपने किया क्या, आपने फ़ारेनहाइट की जो वैल्यू है वो इनपुट की माइनस फोर्टी और आपका जो आंसर है वो भी आया माइनस फोर्टी डिग्री। यानी कि आप यूँ समझ लें कि अगर आप फ़ारेनहाइट माइनस फोर्टी लेते हैं तो वो डिग्री सेंटीग्रेड में भी आंसर माइनस फोर्टी ही देगा। तो माइनस फोर्टी वो वैल्यू है फ़ारेनहाइट स्केल में और डिग्री सेंटीग्रेड में जो सेम आंसर देंगी अगर आप उनको एक दूसरे में कन्वर्ट करना चाहेंगे। तो इसका आंसर होगा ए, वो वैल्यू है यानी कि माइनस फोर्टी, जिस पे अगर आप डिग्री से फ़ारेनहाइट में जाएं या फ़ारेनहाइट से डिग्री में जाएं, दोनों का सेम आंसर आएगा माइनस फोर्टी। तो इस पे ये दोनों स्केल एक दूसरे के इक्वल आंसर दे रहे हैं। तो Students, आपने तीन स्केल, उनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और एक MCQ सॉल्व किया। याद रखिएगा ये शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे बोर्ड में अपीयर होता है।
नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।